दोस्तूं, कभी कभी हम एक ही काम पर अपना पूरा ध्यान नहीं लगा पाते और हमारा मन न जाने कहां कहां भटकता रहता है तो आज की एक कहानी आपकी उसी मन को भटकाओ से ठहराओ की यो ले जाएगी एक राज्य में एक अत्यंत प्रजा पालक राजा रहता था उसके राज्य में प्रजा अत्यंत प्रसंद थी और चारोर खुशाली चाई होई थी और उस राज्य का राज्या बहुत ही द्यालू और प्रसंद रहता था उसका राज्य भी ब्रंदियों को छूता हुआ आगे वड़ रहा था परन्तु समय पंक लगा कर कब उड़ गया पता ना चिला और अब राज्या बुढ़ापी की दहलेश पर कदम रख चुका था और उसकी कोई संतान भी नहीं थी तो इस बात को लेकर राज्या अत्यंत दुखी रहने लगा और उसने एक दिन सोचा कि मेरे बाद मेरे राज्य का क्या होगा कोई तो हो जो मेरे इस राज्य को बखुवी सम्हाल सके राज्या ने निश्य किया कि मैं अपने ही प्रजा में से किसी योग्य व्यक्ति को राज्या बनाऊंगा उसने अपने मंत्री को बुलाया और बोला प्रजामे यह ऐलान करवा दो कि जो विक्ति कल सुबह सबसे पहले मुझसे मिलने के लिए आएगा मैं उसे अपना राजे सौब दूँगा और उसे ही राजा बना दूँगा मंत्री ने सोचा कि राजा से मिलना कों सी बड़ी बात है यदि जनता ये ऐलान सुनेगी तो हर कोई राजा से मिलने चलाएगा परंतु मंत्री जानता था कि राजा बो धिमान है कोई भी कार्य बिना कारड के नहीं करते इसलिए उसने बिना किसी तरक के जनता में यह ऐलान करवा दिया कि जो विक्ति अगली सुबह राजा से मिलने सबसे पहले महल में आएगा वही इस राज का उत्राधिकारी और हमारा अगला महराज होगा यह ऐलान सुनने के बाद आधे से अधिक जनता ने यह सोचा कि यह कोई हसी मजाग है क्योंकि राजावनना इतना आसान थोड़ी है यह एक जूटी खबर है यह सोचकर नजाने कितने लोग वहीं बैठे के बैठे रहे गे परन्त कुछ युवक राजा से मिलने के लिए चल दिये और जब वह राजाम से मिलने महल के पास पहुचे तब उन्होंने देखा कि महल के बाहर राजा ने एक बहुत ही शुंदर मेले का आयोजन करवाया था जिसमें तरह तरह के पकवान, तरह तरह की मिठाईयां, तरह तरह के आभोशड और अतनत लुभाउने चीजे थी नाचने गाने का भी पूरा इंतिजाम था, जवान और खुबसूरत लड़ियां उस मिले में नाच रही थी जिसे देखकर उन सभी युवाओं का मन उस मिले में इस कदर खो गया कि उन्हें समय का पता ही नहीं चला और अब इधर महराज महल में बैठे इंतिजार कर रहे थी कि काश कोई युवक उन प्रलोभनों को पार करता हुआ मुझसे मिलने के लिए आ जाए तो मैं उससे अपने राज्य का उतराधिकारी घोशित कर दूँ तभी केशव नाम का एक युवक महराज से मिलने आया तो महराज आश्यर चकित हो गए उन्होंने उससे पूछा तुम्हें आने में इतना विलंब क्यों हुआ क्या तुम भी मेले के आकर्षण में कहीं खो गए थे उसने कहा नहीं महराज मैं मेले के आकर्षण में नहीं खोया बलकि पास के ही गाओं में किसी कारे से गया था अभी कुछ देर पहले लोटा तो आपके ऐलान के बारे में सुना तो आपसे मिलने चलाया राजा ने कहा फिर भी क्या तुम्हें मेले ने तरिक भी आकर्षण नहीं किया क्योंकि मेले में इतने शुन्दर शुन्दर चीजे थी तरह तरह के पकवान बने हुए थे तरह तरह के आभूशड थे और तरह तरह से लड़की अन्रत्ति कर रही थी क्या तुम्हें इन सब ने जरा सा भिया कर्शित नहीं किया उस लड़के ने कहा महराज मेरा तो सिर्फ एक ही लक्ष था कि मुझे सिर्फ आप से मिलना था इसलिए इन सारी चीजों पर मेरा ध्यान ही नहीं गया राजा ने उस युवक के जवाब को ध्यान से सुना और बेहत प्रसंद हो गए उन्होंने उस युवक को अपने राज का उत्राधिकारी घोशित करके राज का महराज बना दिया दोस्तों इस कहाने से हमें यह सिक्षा मिलती है कि हम यदि अपने लक्ष पर सिर्फ और सिर्फ लक्ष पर ही निगाह रखते हैं तो एक दिन जरूर हमारी महनत रंग लाती है और हमारा लक्ष हमारी आखों के सामने होता है दोस्तों आपने बड़े धहरी और विश्वास के साथ मुझे सुना आप सभी का बहुत बहुत आभार यदि आप चाहते हैं कि मैं इसी प्रकार से वीडियोज बनाता रहूं तो कमेंट बॉक्स में अपना योगदान जरूर दे और आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में आदेशित करें आपके हर आदेश का मैं यथाचित पालन करने के कोशिश करूँगा धन्यवाद